नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और Modern Indian History के लेक्चर नंबर 24 में आज हम डिस्कस करेंगे 1857 से आगे बढ़ते हुए 1880 तक के आसपास का समयकाल। तो दो इंपॉर्टेंट वाइसरॉय जिनका कार्यकाल हम डिस्कस करेंगे, they are Mayo and Ripon. और थोड़ा सा Famine Policy के बारे में मैं बात करूंगा कि जब अकाल पड़ता था तो ब्रिटिश हुकूमत का रिस्पॉन्स क्या था और किस प्रकार से Famine Policy बनाई गई थी। तो यहाँ पे आप, आप मान लीजिए कि रफली हम टाइम पीरियड, अ, कर रहे हैं कवर 1861, जो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था indian काउंसिल्स एक्ट, वहां से लेकर 1880 तक। अगर आप Unacademy प्लेटफॉर्म पर मेरे Plus Course या स्पेशल क्लासेस की अपडेट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो you can follow me on Mahipal sir, that is my handle on Unacademy. अन्य सभी प्लेटफॉर्म्स पर मेरा हैंडल है Mahipal Rathore. अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप पाथफाइंडर के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल pathfinder underscore UPSC पर जाकर ये पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इस वक्त Unacademy Subscription पर एक स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसमें आपको 4 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी अगर आप अप्रैल में 28 अप्रैल तक इस Subscription को परचेस करते हैं। याद रखिए, अगर आप 22 को टारगेट कर रहे हैं तो आपको एक साल का Subscription लेना है, that will be valid till prelims 2022। और अगर आप 2 साल का प्लान लेते हैं तो अप्रैल 2023 नहीं बल्कि प्रीलिम्स 2023 की डेट या फिर 31 जुलाई 2023 जो भी लेटर आता है उस तारीख तक आपका Subscription वैलिड होगा। बेसिकली आपको ऑलमोस्ट 4 से 5 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी यहां पर मिल जाएगी। इन कोर्सेज पर आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप कोड यूज करते हैं MAHIPAL. इस बढ़ी हुई वैलिडिटी के अलावा एक स्पेशल ऑफर है उन लोगों के लिए जो 14 अप्रैल से पहले पहले इस Subscription को ले लेते हैं, तो आपको 20 किताबें मिलेंगी फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप 1 ईयर Subscription परचेस करते हैं। यानी कि आपको प्रिंटेड मटेरियल भी अब इस कोर्स में Unacademy Subscription में मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो दो Subscription है उनके बारे में आपको ब्रीफली बता देता हूँ। प्लस और आइकॉनिक नाम के दो Subscription है। प्लस में आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी भारत के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा। यहाँ पर पर्टिकुलर बैचेस चलते हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई कुछ भी चाहे पढ़े, नहीं, यहाँ पर स्ट्रक्चर्ड बैचेस हैं, आपको एक स्ट्रक्चर में पढ़ाया जाएगा। 2022 अगर आपका टारगेट है तो आप 22 के बैचेस को ज्वाइन कीजिए, 23 टारगेट है तो 23 के बैचेस को ज्वाइन कीजिए। अगर आपको मेंस के लिए इस साल के लिए रिवीजन करना है तो आप इस साल के मेंस रिवीजन बैचेस को ज्वाइन कीजिए। पर्टिकुलर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम अब बैचेस बनाकर पढ़ाते हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना है। आइकॉनिक में आपको एक पर्सनल मेंटोर भी मिलेंगे क्लासेस के अलावा। तो ये दोनों कोर्सेज हैं, इनकी ये प्राइसेस आपको पे नहीं करनी है। Use the code MAHIPAL and get flat 10% discount. और अगर आप एक साल का Subscription अभी लेते हो तो इसमें आपको बुक्स भी मिलेंगी, एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी मिलेगी और प्लस जो क्लास के बेनिफिट्स हैं वो तो रहेंगे ही। अगर आप ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं तो ऑप्शनल के सब्जेक्ट्स भी अवेलेबल हैं Unacademy प्लेटफॉर्म पर। ऑप्शनल प्लस जीएस का जो कॉम्बो है that is a good way to go forward. इसमें भी आपको ये प्राइस पे नहीं करना है। For 12 months get a 10% discount on this price as well. SSC, bank, railways और भारत के लगभग हर राज्य के पीसीएस के लिए भी Unacademy प्लेटफॉर्म पर कोर्सेज अवेलेबल हैं। We are very upfront and transparent about the costs. जो भी यहाँ पर Subscription का प्राइस है आपको दिख रहा है स्पष्ट, और ये भी आपको पे नहीं करना है। अगर आप मेरा कोड यूज कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर 10% इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा और ये प्राइस आपको पे करना रहेगा। So you can avail all these offers on Unacademy dot com website.
पिछले लेक्चर में लास्ट वाइसरॉय या गवर्नर जनरल जिसको हमने डिस्कस किया था उसका नाम था लॉर्ड कैनिंग। तो कैनिंग पहले गवर्नर जनरल था, लेकिन बाद में अठारह सौ अट्ठावन में उसका डेजिग्नेशन चेंज करके वाइसरॉय कर दिया गया। तो अठारह सौ बासठ में कैनिंग को वापस बुला लिया जाता है और उसकी जगह भेजा जाता है जेम्स ब्रूस को। लेकिन इसको जेम्स ब्रूस के नाम से कोई नहीं जानता, इसको बस एल्जिन कहते हैं। और क्योंकि अब 1860 के दशक तक कैमरा का आविष्कार हो चुका है, कैमरा थोड़ा बहुत पॉपुलर हो चुका है, तो आज के बाद आपको जो भी वाइसरॉय के नाम मैं लूंगा उनके आपको फोटोग्राफ देखने को मिलेंगे। पहले क्या होता था, पेंटिंग दिखा रहा था मैं अभी तक, अब आपको मैं बढ़िया बढ़िया ब्लैक एंड व्हाइट फोटोज ढूंढ के निकाल के दिखाऊंगा। लेकिन फोटो चाहे कितना ही शानदार इसने खिंचवा लिया हो, इसका कार्यकाल बहुत ही छोटा था, एक डेढ़ साल का कार्यकाल था। केवल एक इंपॉर्टेंट घटना है इसके कार्यकाल की, वहाबी मूवमेंट, जिसको सप्रेस करवा दिया गया था एल्जिन के द्वारा। अगला वाइसरॉय है जॉन लॉरेंस, अठारह सौ चौसठ से अठारह सौ उनहत्तर तक। इसके कार्यकाल में सबसे इंपॉर्टेंट घटना क्या होती है? सुप्रीम कोर्ट और सदर अदालतों को मर्ज करके तीन नए हाई कोर्ट बना दिए जाते हैं, कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास हाई कोर्ट। आपको याद है सदर अदालत किसने बनाई थी? याद करो कौन सा था? कॉर्नवॉलिस था, हेस्टिंग्स था, बेंटिक था, किसने बनाया था? फटाफट कमेंट में मुझे बता दो, मुझे आंसर चाहिए इसका। सदर अदालत और सुप्रीम कोर्ट को इसने मर्ज करके तीन नए हाई कोर्ट बनाए। इसके कार्यकाल में अफगानिस्तान में एक पॉलिसी फॉलो करी गई ब्रिटिश सरकार के द्वारा, मास्टरली इनएक्टिविटी, यानी कि हम इतने बड़े मास्टर ब्लास्टर हैं कि हम कुछ नहीं करेंगे, इनएक्टिव रहेंगे, अफगानिस्तान में जो हो रहा है होने दो। ये पॉलिसी अल्टीमेटली काम नहीं करी इनके लिए। सेकंड एंग्लो अफगान वॉर होगा। मैं तीनों एंग्लो अफगान वॉर एक अलग लेक्चर में डिस्कस कर लूंगा, अभी मैंने उनको डिटेल में डिस्कस नहीं किया है। फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर के बारे में फिर भी मैंने आपको थोड़ा बहुत बता दिया था, सेकंड और थर्ड के बारे में भी हम पढ़ेंगे, लेकिन तीनों को एक साथ कंबाइन करके मैं पढ़ाऊंगा। अगली याद रखने लायक घटना है एंग्लो भूटान वॉर। तो पांच महीने चली इस लड़ाई में भूटान की हार होती है। अंग्रेजों और भूटान के बीच में क्या रिलेशन था? देखो एटीन सेंचुरी के समय से ही इनके बीच में व्यापारिक रिलेशंस थे, दोनों एक दूसरे के साथ ट्रेड करते थे। और कुछ एरियाज में भूटान ने, स्पेशली जो फुटहिल्स वाला रीजन है हिमालय के नीचे, ये वाला जिसको द्वार रीजन कहा जाता है, यहां पर ब्रिटिश सुप्रीमेसी इन्होंने मान ली थी। ये एरिया पहले भूटान के कंट्रोल में हुआ करता था, यहां से भूटान टैक्स वगैरह कलेक्ट करता था और यहां पर ब्रिटिश को अपनी हुकूमत जमानी थी। लेकिन 1826 में जब असम इनके पास आया तब ये थोड़े यहां पर पावरफुली एग्जर्ट करने लग गए अपना रोल, और इस प्रकार से अल्टीमेटली भूटान और ईस्ट इंडिया कंपनी आ जाते हैं कॉन्फ्लिक्ट में। लेकिन फिर 1857 की क्रांति आ गई तो इंग्लैंड का ध्यान थोड़ा सा भूटान से हट गया। फाइनली 1864 में जाकर क्या होता है कि इनके बीच में लड़ाई होती है। लड़ाई का कारण वगैरह इतना कभी पूछा नहीं जाता है, सिंपल सा है। भूटान में एक सिविल वॉर चला था उनके आपस में डायनेस्टीज में, वहां पर जब शांति हुई तो अंग्रेजों ने अपनी तरफ से एक पीस मिशन भेजा कि चलो जो भी नए राजा हैं उनसे बात बात कर लेते हैं। तो एशले ईडन को भेजा गया, लेकिन भूटान में जो वो नई नए नए राजा बने थे उन्होंने इनको भगा दिया कि हमें कोई पीस ट्रीटी नहीं चाहिए और भागो यहाँ से, तुम्हें तो हम पहाड़ों से नीचे उतार देंगे। तो जब एशले ईडन वापस आया रोते रोते, तो इसने आकर लॉरेंस को कहा कि सर लॉरेंस, हमारी तो बेइज्जती हो गई है, बदला लेना पड़ेगा। लॉरेंस ने क्या कहा कि देखो पहले से ही हमने आधा द्वार तो अपने कब्जे में ले ही रखा है, आसाम द्वार वाला रीजन, यानी कि देखो जो आज आसाम के पास वाला है ना वो सब आसाम द्वार कहलाता है, तो अब बस बंगाल द्वार्स भी ले लेते हैं। आओ चलो चलते हैं लड़ाई पर। तो ब्रिटेन ने भूटान पर लड़ाई डिक्लेयर कर दी। लड़ाई में भूटान की आर्मी हार जाती है क्योंकि इनके पास मॉडर्न वेपन्स नहीं थे, और आराम से ईस्ट इंडिया कंपनी, अब सॉरी ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं है, अब तो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, ब्रिटिश गवर्नमेंट जीत जाती है और भूटान को ये एक भूटान से संधि साइन कर लेते हैं और कहते हैं कि ये द्वार रीजन अब हमारा। तो इसके कारण आज ये पूरा रीजन भारत में है, वरना भूटान में होता। तो ये जो द्वार है ना, इसको द्वार इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट का या असम का द्वार हुआ करता था। It was the door to the north east और असम रीजन फ्रॉम दी बंगाल और बिहार एरिया। तो आज भी ये जो रीजन है ये भारत के लिए बहुत ही स्ट्रेटेजिक है, ये सब तो आपको पता ही होगा। कूच बिहार, जलपाईगुड़ी, ये सारे जो डिस्ट्रिक्ट हैं ये द्वार रीजन में आते हैं। ओके, तो यहाँ पर चाय के बहुत सारे बागान हैं, अंग्रेजों ने आगे चलकर यहाँ पर चाय बागान एस्टेब्लिश किए। अच्छा, एंग्लो भूटान वॉर के खत्म होने पर होती है ट्रीटी ऑफ सिंचुला, और इसके द्वारा भूटान ने द्वार्स और कूच बिहार वाला जो ये पूरा रीजन है ये हमेशा के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे दिया और दोनों के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टेब्लिश हो जाते हैं। तो पहले ट्रेड रिलेशंस थे लेकिन डायरेक्ट सुजरेनिटी नहीं थी, भूटान के ऊपर एक कब्जा नहीं करना चाहते थे अंग्रेज। इनफैक्ट इन्होंने कभी नहीं किया बिकॉज हिमालयन किंगडम है, डायरेक्टली तिब्बत के या फिर आगे चाइना के कॉन्फ्लिक्ट में क्यों आना है, तो इन्होंने एक बफर की तरह भूटान को और नेपाल को यूज किया। 1864 में लॉरेंस के कार्यकाल में ही पहली बार लोकल बॉडीज बनती हैं, म्यूनिसिपैलिटीज होती हैं और इनमें कुछ नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं और बाकी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इनको हेड कर रहे हैं। तो यहाँ पर चुनाव वगैरह नहीं हो रहे हैं। नॉमिनेटेड का मतलब है कि जो ब्रिटिश अफसर है उन्हीं में से किसी को नॉमिनेट किया जा रहा है इन लोकल बॉडीज या म्यूनिसिपैलिटीज में। तो अंग्रेजों को अचानक लोकल बॉडीज बनाने का क्यों विचार आया? क्योंकि इनके पास, केंद्र सरकार के पास पैसे नहीं थे। ओवर सेंट्रलाइजेशन के कारण, लड़ाइयां लड़ने के कारण, 1857 के विद्रोह के कारण इनके पैसों की बहुत इनको तंगी आ गई थी। इंग्लैंड में जो सरकार है लंदन में, वो कहती थी कि अरे भाई तुम देश चला रहे हो पूरा, वहीं से टैक्स वसूल हो ना, हमसे क्यों मांगते हो बार बार। तो इन्होंने क्या करा कि लोकल म्यूनिसिपैलिटीज से टैक्स रेज करने के लिए ये आइडिया लगाया कि चलो म्यूनिसिपैलिटीज बना देते हैं, दोनों काम हो जाएंगे। एक तो सिविक कम्युनिटी भी दे देंगे, यानी कि लोगों को सड़क, बिजली, इस तरह की बेसिक सुविधाएं भी मिलेगी, क्योंकि यूरोप में भी मिलनी शुरू हो गई थी। तो यहाँ पे भी जो बॉम्बे, कैलकाटा जैसे शहरों में लोग रहते थे वो डिमांड कर रहे थे कि भाई हमें भी सड़क दो, हमें भी बिजली वगैरह प्रोवाइड करो। मतलब बिजली नहीं, उस समय ऑयल लैंप हुआ करते थे, इलेक्ट्रिसिटी का तो आविष्कार ही नहीं हुआ है अभी। ऑयल लैंप्स में पहले एक आदमी होता था जो रोज शाम को जाकर गली के अंदर पहले तेल से, उसमें पहले तेल डालता था और फिर उसमें आग लगाया करता था। तो इस प्रकार के स्ट्रीट लैंप लगाने और दूसरे अन्य काम शुरू होते हैं during the time of Lawrence. और अब भारत में क्या है कि थोड़ा सा राष्ट्रवाद, नेशनलिज्म की भावनाएं आने लगी थी, तो इसीलिए सरकार को भी लगा कि गवर्नमेंट की ये ड्यूटी है कि हम यहाँ पर थोड़ा बहुत डेवलपमेंट करें, ऐसा नहीं कि केवल इनका शोषण करते रहो, कुछ इनको भी दे दो वापस तो थोड़ा ये लोग खुश रहेंगे, नेशनलिज्म या फिर फ्रेंच रेवोल्यूशन जैसी बातें यहाँ पर नहीं करेंगे। तो ब्रिटिश ये चाहते थे कि जो indian नेशनल मूवमेंट है वो ज्यादा बड़ा रूप ना अख्तियार कर ले, तो कुछ भारतीय लोगों को भी धीरे धीरे इसमें नॉमिनेशन, नॉमिनेटेड मेंबर्स में जगह देनी हम शुरू कर देंगे, अपीजमेंट कर देंगे, यानी कि 10 में से 2 लोगों को खुश रखो, बाकी के 8 भली दुखी रहें। और लोकल टैक्स ये सबसे बड़ा रीजन था। फिर 1867 में रजिस्ट्रेशन एक्ट आता है जो प्रेस से संबंधित था। इसने मेटकाफ एक्ट को रिप्लेस कर दिया। मेटकाफ एक्ट में क्या था कि प्रेस का रेगुलेशन था लेकिन रिस्ट्रिक्शन नहीं था, प्रेस को रोका नहीं जा रहा था, केवल उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए गए थे, उसको रेगुलेट किया गया था। लेकिन अब रजिस्ट्रेशन एक्ट में क्या था कि हर किताब या न्यूज़पेपर को ये छापना जरूरी था कि पब्लिशर कौन है, कहां पर पब्लिश हो रही है, पूरी डिटेल्स छापनी जरूरी है। ये इनफैक्ट आज भी है, भारत के अंदर ये कानून आज भी लागू होता है, मतलब एग्जैक्टली ये कानून नहीं है लेकिन पब्लिशर का नाम आज भी हर मैगजीन पर लिखा रहता है, आपको कंपलसरी है, बिना पब्लिशर के नाम के आप कोई भी मैगजीन नहीं छाप सकते। और जो भी मैगजीन या अखबार है उसकी कॉपी लोकल गवर्नमेंट को सबमिट करी जाएगी एक महीने के अंदर अंदर, अगर उनको कुछ आपत्तिजनक लगेगा तो वो उसको हटा भी सकते हैं सर्कुलेशन से। अगला वाइसरॉय है Richard Bourke, who was the sixth Earl of Mayo, या फिर इसको Lord Mayo के नाम से ही जानते हैं। अर्ल, ड्यूक, ये सब क्या होते हैं याद है ना आपको, बताया था मैंने एक लेक्चर में। तो Mayo का कार्यकाल है 69 से 72 तक। इसका कार्यकाल छोटा इसलिए रह गया क्योंकि इसकी हत्या कर दी गई थी। ये अकेला वायसरॉय है जिसकी पद पर रहते हुए किसी ने हत्या कर दी थी। He was assassinated when he was the viceroy of India. तो इसने सबसे महत्वपूर्ण काम ये शुरू किया कि भारत में फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन शुरू किया। तो प्रशासन में जो डिसेंट्रलाइजेशन का काम शुरू हुआ था Mayo के आने के पहले, उसको इसने काफी आगे बढ़ाया और फाइनेंशियली डिसेंट्रलाइज करना शुरू किया। भारत के इतिहास में पहली बार एक सेंसस होता है 1871 में। हालांकि ये पूरा सेंसस नहीं था, इसलिए फर्स्ट फुल सेंसस 1881 वाले को कहा जाता है, लेकिन ये भी इसकी एक इंपॉर्टेंट उपलब्धि है कि इसने सेंसस शुरू कराया Mayo ने। Mayo ने दो इंपॉर्टेंट स्कूल्स बनवाए या इसके कारण बनाए गए, बनाए तो इसने नहीं थे लेकिन इसके इंस्पिरेशन से या थोड़ा इसने मतलब गाइड किया था कि इस तरह के अच्छे स्कूल बनाओ। तो इन्होंने बनाया एक तो अजमेर में Mayo कॉलेज और एक बनाया काठियावाड़ में राजकोट कॉलेज। तो ये दोनों जो स्कूल्स हैं इनका प्राइमरी काम ये था कि जो राजा महाराजाओं के बच्चे हैं या जो बड़े-बड़े नोबल्स के बच्चे हैं उनको यहाँ पर एजुकेट किया जाए। इनका लक्ष्य था कि इंग्लैंड में एक कॉलेज है जिसका नाम है ईटन, तो ईटन कॉलेज जो है वो वहां पे फेमस है कि इसमें केवल वो ड्यूक और अर्ल के बच्चे ही पढ़ते हैं और अलग ही तरह की वहां पर ज्ञान मिलता है उनको। तो इसी प्रकार का ज्ञान यहाँ पर भारत में भी दिया जाए। हालांकि आज ये दोनों पब्लिक स्कूल्स हैं लेकिन फिर भी इनकी फीस वगैरह काफी हाई है। तो Mayo कॉलेज की तो मुझे पता है, राजकोट कॉलेज का मुझे नहीं पता क्योंकि Mayo कॉलेज तो राजस्थान में है, राजस्थान वाले तो सब जानते ही होंगे, काफी फेमस स्कूल है Mayo कॉलेज। तो Mayo कॉलेज उस समय केवल राजा महाराजाओं के लिए था, लेकिन अब आजादी के बाद तो ये इसमें कोई भी एडमिशन ले सकता है, it is free and open for everyone. अब इस तरह का रिस्ट्रिक्शन नहीं है क्योंकि आर्टिकल 14 है। तो देखिए ये दो कॉलेजेस के नाम याद रखिएगा कि ये Mayo के समय में इसने बनवाने शुरू कर दिए थे, हालांकि इसकी मृत्यु के बाद बनकर पूरा हुआ था। Mayo कॉलेज अजमेर वाला तो 1875 में इनॉग्रेट हुआ था, ठीक है, जब तक Mayo की डेथ हो गई थी। तो इसका लक्ष्य ये था कि जो अपर क्लास है या फिर जो प्रिंसेस हैं, राजा महाराजा हैं, उनके बच्चे थोड़ी अंग्रेजों वाली एजुकेशन हासिल करें, वो भी इंग्लिश भाषा में, संस्कृत फारसी में नहीं। फिर इसने स्टैटिस्टिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना करी, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर और कॉमर्स की स्थापना करी। आप देख रहे हो धीरे धीरे पोर्टफोलियो से आगे बढ़ते हुए डिपार्टमेंट्स एस्टैब्लिश हो रहे हैं। Mayo ने रेलवेज को स्टेट ओन्ड बना दिया, यानी कि इनका राष्ट्रीयकरण कर दिया। पहले इंग्लैंड की कंपनियां आकर भारत में पैसा लगाकर रेलवे लाइन को डेवलप करती थी, उन पर वो जो पैसा वसूलती थी या कमाई होती थी वो भी उन कंपनियों की जेब में जाता था। लेकिन Mayo ने ये सिस्टम बदला, कहा कि सारी रेलवे लाइंस ब्रिटिश सरकार चलाएगी, ब्रिटिश गवर्नमेंट ओन्ड एंड। 1872 में Mayo अंडमान निकोबार के एक दौरे पर था। वहां पर जो जेल है सजाए काला पानी, आपने सुना ही होगा उसका नाम तो, तो पोर्ट ब्लेयर में उस जेल का निरीक्षण कर रहा था Mayo, और वहां पर एक पठान कैदी था जिसका नाम था शेर अली अफरीदी। वो किसी बात से अंग्रेजों पे नाराज था, मतलब इसी बात पे नाराज था कि उसको सजा क्यों दे दी, उसने किसी का मर्डर कर दिया था। वो खुद एक पुलिस वाला हुआ करता था किसी जमाने में, लेकिन उसने मर्डर कर दिया तो फिर उसको जेल दे दी गई, सजाए काला पानी की सजा दे दी गई थी। तो वो काफी नाराज था। उसने देखा कि वाइसरॉय आया हुआ है जेल में, उसने वाइसरॉय को चाकू मार दिया। तो शेर अली अफरीदी ने Lord Mayo का कत्ल कर दिया और ये काफी शॉकिंग इंसिडेंट था पूरे ब्रिटिश एम्पायर में। इसके कारण एकदम से एक, मतलब एक आप समझ रहे हैं कि वाइसरॉय का कत्ल कितनी बड़ी बात है। He was the head of the entire British India. खैर उसके बाद ये लोग थोड़े सिक्योरिटी को लेकर स्ट्रिक्ट हो गए थे भविष्य में, बाकी पहले कोई सिक्योरिटी हुआ नहीं करती थी। इनफैक्ट आजादी के बाद भी आप देखोगे तो कई जो बड़े नेता हैं जैसे चीफ मिनिस्टर वगैरह की इतनी सिक्योरिटी नहीं हुआ करती थी, केवल प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, इनकी इतनी सिक्योरिटी थी। जो दूसरे नेता हैं एमपी एमएलए तो बिना सिक्योरिटी के घुमा करते थे बहुत सालों तक आजादी के बाद। Mayo ने प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को काफी फायदा दिया। प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को यानी बॉम्बे प्रेसिडेंसी, मद्रास प्रेसिडेंसी, इनको ये कहा गया कि जो केंद्र का बजट होगा उसमें आपके लिए हम कुछ पैसा फिक्स कर देंगे और उन पैसों से आप police, jail, education, medical services, roads, ये सब बनाने का काम कर लेना। अब प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है ये इन सर्विसेज को जैसे चाहे वैसे वो डेवलप कर सकती थी। अगर उन्हें लगता है कि जेल में ज्यादा पैसा डालने की जरूरत है या फिर ज्यादा सड़कें बनाने की जरूरत है तो उस अनुसार उस पैसे को खर्च कर सकते थे, उनको थोड़ी सी फ्रीडम दे दी गई। Mayo लोकल गवर्नमेंट के लिए इतना ज्यादा एक्टिव था कि उसने एक वाक्य कहा था जिसको आज हम मेयोज रेजोल्यूशन बोलते हैं। इस रेजोल्यूशन में इसने कहा था कि local interest supervision and care are necessary for success in management of funds devoted to education, sanitation, medical relief and local public works. कुल मिलाकर अगर आपको शिक्षा या फिर हेल्थ फैसिलिटीज इस तरह की सुविधाएं देनी है लोगों को तो उसके लिए लोकल इंटरेस्ट होना चाहिए, लोकल सरकार का इंटरेस्ट होना चाहिए और लोकल स्तर पर उसका निरीक्षण जरूरी है। कुल मिलाकर ये लोकल प्रोविंसेस को, गवर्नमेंट को काफी बढ़ावा देता था। तो Bengal, Madras, north western province, इन सब प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में म्यूनिसिपल एक्ट पास किए गए, तो इन्होंने अपने अपने शहरों में म्यूनिसिपैलिटीज को बनाना शुरू किया और सेंट्रल और प्रोविंशियल फाइनेंसेस को पूरी तरह से बाइफर्केट कर दिया गया ड्यूरिंग मेयोज टाइम पीरियड। अगला वाइसरॉय है नॉर्थ ब्रुक। नॉर्थ ब्रुक का कार्यकाल भी कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके कार्यकाल में बस दो तीन इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई थी जो एक लाइन में समेटी जा सकती हैं। पहला, प्रिंस ऑफ वेल्स की विजिट। अच्छा, प्रिंस ऑफ वेल्स कौन होता है ये जान लो। जो भी ब्रिटेन में राजा या रानी होती है उसका जो सबसे बड़ा बेटा होता है, यानी कि गद्दी का अगला वारिस, He is called the Prince of Wales. तो ये एक हेरिडिटरी टाइटल है। जैसे आज के समय में प्रिंस ऑफ वेल्स कौन है? Prince Charles, because he is the son of Queen Elizabeth the second. उस समय में क्वीन विक्टोरिया का जो सबसे बड़ा बेटा था वो था प्रिंस ऑफ वेल्स। नाम मुझे उसका याद नहीं है, आ, कौन सा होगा, जॉर्ज फिफ्थ होगा, ठीक है, नहीं जॉर्ज फिफ्थ नहीं, जॉर्ज फोर्थ होगा। हाँ, जॉर्ज द फोर्थ जो आगे चल के जॉर्ज फोर्थ बन गया था, he was the Prince of Wales at that time. तो अब देखो भारत में क्वीन विक्टोरिया तो आएंगी नहीं, क्वीन विक्टोरिया ऑलरेडी इस समय साठ साल के आसपास उनकी उम्र थी, तो क्वीन विक्टोरिया का तो आने का कोई सवाल नहीं है। तो ऐसे में क्या है कि प्रिंस ऑफ वेल्स यानी कि रानी के बेटे को खुद भेजा गया, तो काफी बड़ी विजिट थी। प्रिंस ऑफ वेल्स आए थे भारत, और पूरे ब्रिटिश हुकूमत में ब्रिटेन के राजा खुद भारत केवल एक बार आए थे। उन्नीस सौ ग्यारह का जो दिल्ली दरबार है उस समय ब्रिटेन का राजा भारत आया था, उसके अलावा कभी कोई राजा भारत नहीं आया। या तो वो अपने बच्चों को भेज देते थे प्रिंस ऑफ वेल्स को, या फिर अपने किसी भतीजे वतीजे को भेज देते थे। तो इसी से वो क्राउन रिप्रेजेंटेटिव भेज दिया जाता था, खुद क्राउन कभी भारत नहीं आया अपार्ट फ्रॉम वन इंस्टेंस। दूसरा था trial of the Gaekwad of Baroda. जो बड़ौदा के गायकवाड़ राजा थे उन पर यह आरोप लगाया कि उन्होंने अपने पॉलिटिकल एजेंट को मारने की कोशिश करी, तो उनका बकायदा एक राजा का कोर्ट में ट्रायल चला था, मुकदमा चला था। नॉट इंपॉर्टेंट फॉर अस, कभी पूछा नहीं जाता है। कूका मूवमेंट पंजाब में इनके कार्यकाल में शुरू होता है। कूका मूवमेंट को मैं आगे सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स के दौरान पढ़ा दूंगा। Next is Lytton. Lytton का कार्यकाल थोड़ा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। Lytton जो है ये छिहत्तर से अस्सी के बीच में चार साल के लिए था, लेकिन इसके टाइम पीरियड में कई इंपॉर्टेंट घटनाएं होती है। सबसे इंपॉर्टेंट था दिल्ली दरबार। अब ये दिल्ली दरबार क्या है? क्या ये कोई मुगल बादशाह है जो दिल्ली में दरबार लगा रहा है? जी हाँ, थिंकिंग वैसी ही थी। इनको लगता था कि दिल्ली में मुगल बादशाह दरबार लगाया करते थे तो हम भी दरबार लगाएंगे। ये अंग्रेजों की सोच हो गई थी बाय द टाइम 1877 आता है। तो वैसे अट्ठारह सौ अट्ठावन में भी एक दरबार लगाया गया था, कहाँ? इलाहाबाद में, लेकिन वहां पर इतने ज्यादा ज्यादा राजा महाराजा नहीं थे, बहुत कम थे, आसपास वालों को बुलाया था। लेकिन दिल्ली दरबार में तो इन्होंने दूर दराज से, चाहे वो मैसूर हो, ट्रावनकोर हो, राजपूताना हो, गुजरात हो, कश्मीर हो, सभी राजा महाराजाओं को इन्वाइट किया था कि आओ दरबार लगेगा, और इतना बड़ा दरबार लगा था। ये सारे दरबार दिल्ली में लगते कहाँ थे? दिल्ली में जो लोग रहते हैं उनको मैं बताता हूं। मुकरबा चौक पता है आपको? मुकरबा चौक के पास में एक बहुत बड़ा मैदान है, उसका नाम है कोरोनेशन ग्राउंड। वहां पर ये दरबार लगा करते थे। बहुत बड़ा ग्राउंड है आज भी, उस समय तो और बड़ा हुआ होगा क्योंकि वहां इंक्रोचमेंट्स वगैरह नहीं थे। तो वहां पर ये सारे दरबार लगते थे। इस दरबार में आप देखो यहाँ पर ये राजा महाराजा की तरह बीच में कौन बैठा है? वाइसरॉय, और उसके साथ किसी एक व्यक्ति को बुला लिया जाता था लंदन से, राज परिवार से। अब महारानी खुद तो आएंगी नहीं, तो महारानी का बेटा या भतीजा किसी को बुला लेते थे और वाइसरॉय के साथ यहाँ बैठ जाते थे, और सारे राजा महाराजा आकर इनके सामने इनको कोई नजराना या फिर गिफ्ट पेश करते थे और उनकी परेड वगैरह होती थी। तो it was just like the Republic Day parade, लेकिन रिपब्लिक नहीं है बस यहाँ पर, समझ रहे हो, यहाँ पे राजा है, राजशाही है, उसके लिए परेड हो रही है। तो इस दरबार की खासियत ये थी कि क्वीन विक्टोरिया को एक नई उपाधि दी जाती है। अब वैसे ही क्वीन विक्टोरिया इंग्लैंड की तो महारानी थी ही, लेकिन उनको इंप्रेस करने के लिए Lytton ने एक नया तरीका निकाला। Lytton ने कहा चलो महारानी को थोड़ा इंप्रेस करते हैं, तो महारानी को प्रोक्लेम किया गया, महारानी को नई उपाधि दी गई, क्वीन एम्प्रेस ऑफ इंडिया। आप न केवल इंग्लैंड की बल्कि भारत की महारानी है और आपका टाइटल होगा कैसरे हिंद। अब ये काइजर, ये सब जो है जर्मन शब्द हैं, ठीक है, सीजर, काइजर, ये सब एक ही रूट से आते हैं, लैटिन शब्द है वहां से आए हैं। काइजर का मतलब होता है बेसिकली रूलर, याद है ना जर्मनी का काइजर विल्हेम, या फिर रशिया में क्या होता है जार, ये सब उसी शब्द से आए हैं, ठीक है। तो ये वही रूट वर्ड वही है लैटिन का। तो दो उपाधि दी गई, दोनों याद रख लेना, सीधा तौर पर पूछ लेते हैं, काइजर हिंद या क्वीन एम्प्रेस विक्टोरिया को कब प्रोक्लेम किया गया था? 1877 के दिल्ली दरबार में। कुल मिलाकर तीन बार दिल्ली दरबार लगाए गए थे और तीनों ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण जानकारी है ये, तो इसको एक साथ पढ़ लो और याद रख लो। 1877 में पहली बार दिल्ली दरबार लगा था, महारानी कौन थी या ब्रिटेन में रूलर कौन था? क्वीन विक्टोरिया। भारत में वाइसरॉय कौन था? Lytton. ये भी नाम याद रखने हैं आपको। सेकंड दरबार लगा था 1903 में, उस समय ब्रिटेन में राजा कौन था? किंग एडवर्ड द सेवेंथ और क्वीन अलेक्जेंड्रा। यहां पर लगवाने वाला वाइसरॉय कौन था दरबार? कर्जन। ये भी एक अलग ही कैरेक्टर था। 1911 में तीसरा और आखिरी दिल्ली दरबार लगता है, उस वक्त राजा कौन था? किंग जॉर्ज पंचम, है ना, किंग जॉर्ज द फिफ्थ और क्वीन मैरी। और ये इकलौता दरबार था जहां पर खुद राजा पर्सनली आया था। तो King George the fifth came to India, Hardinge उस समय वाइसरॉय था और George fifth was the only ruler who ever visited India. अच्छा, मैंने आपको अभी कुछ मिनट पहले प्रिंस ऑफ वेल्स बता दिया था, जॉर्ज, राइट? जॉर्ज नहीं था, क्वीन विक्टोरिया का सबसे बड़ा बेटा ये था Edward the seventh, he was the Prince of Wales, ठीक है। आई एम सॉरी, अब मैं कहां कहां के याद रखूं, मतलब इंग्लैंड के भी राजा, प्रिंस, ये सब याद नहीं रहते हैं, कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं हम भी। तो Edward the seventh was the Prince of Wales, उसके बाद जॉर्ज फिफ्थ, और आगे आपको कहानी पता ही है, George the sixth, Edward the eight, बहुत सारे राजा आए थे। अभी कौन है बस इतना याद रख लो, क्वीन एलिजाबेथ द सेकेंड। लेकिन ये सब एग्जाम में कोई नहीं पूछेगा क्वीन एलिजाबेथ, आपको पूछेंगे ये वाले, आपको ये तीन अच्छे से याद होने चाहिए कि सीधा सवाल आएगा प्रीलिम्स में। 1903 दिल्ली दरबार वाज हेल्ड फॉर, किसके लिए ऑर्गेनाइज कराया गया था? किंग एडवर्ड द सेवेंथ के लिए। Was held by Lord Curzon. Was Edward the seventh present in India? No, Delhi में खुद वो नहीं आया था। केवल जॉर्ज फिफ्थ और क्वीन मैरी एक्चुअली में आए थे दिल्ली में, कैपिटल वैपिटल शिफ्ट किया था, बहुत सारी घोषणाएं हुई थी, आगे पढ़ेंगे, आने ही वाले हैं कुछ लेक्चर, वो थोड़े ही लेक्चर्स बाद ये सब। Lytton के समय में उसने कई सारे काम किए। Lytton ने एक तो यूनिफॉर्म सॉल्ट टैक्स लगा दिया पूरे भारत में, उसने इंपोर्ट ड्यूटीज को खत्म कर दिया, फ्री ट्रेड पॉलिसी को सपोर्ट करना शुरू कर दिया, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ फाइनेंस जो Mayo ने शुरू किया था उसको इसने और आगे कंटिन्यू किया, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को और ज्यादा ताकतें दी और उनको अपने Land revenue, excise, stamp, law, justice, इसमें भी खुली छूट दे दी। तो लॉ जस्टिस जैसे मामले पहले केंद्र से तय होते थे, अब लैंड रेवेन्यू सिस्टम कॉर्नवालिस के समय में तो जो कॉर्नवालिस डिसाइड कर लिया वो पूरे ब्रिटिश इंडिया में लागू होगा, लेकिन अब नहीं, ऐसा नहीं है। अब इसने Lytton ने ये छूट दे दी कि ठीक है, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस में आप अपना अलग लैंड रेवेन्यू सिस्टम रखो, बॉम्बे वाले अलग रख लो, हमें कोई आपत्ति नहीं है। Lytton wanted to encourage provinces to collect revenue and thereby plan to strengthen the financial power and position of the provinces. तो अगेन ये भी प्रोविंसेस को और ज्यादा स्ट्रांग बनाना चाहता है। आप देख रहे हो धीरे धीरे ये फेडरल स्ट्रक्चर की तरफ जा रहा है सब कुछ। मैंने आपको बताया था ना 1861 से क्या हो रहा है, थोड़ा सा फेडरल स्ट्रक्चर यहां पर आप देख रहे हो। Lytton ने तत्कालीन सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स के साथ बहुत बुरा किया। उसने ICS exam, Indian civil service exam की जो मिनिमम एज है उसको घटाकर 21 से 19 साल कर दिया। और 1878 में उसने स्टैट्यूटरी सिविल सर्विस चालू करी जो केवल भारतीय लोगों के लिए थी। तो ये एक दोयम दर्जे की सर्विस थी जिसमें केवल भारतीय लोग शामिल हो सकते थे, लेकिन हालांकि इस स्टैट्यूटरी सिविल सर्विस को बाद में बंद कर दिया गया था। और ये वाली एज लिमिट भी आगे चल के बढ़ा दी गई थी, लेकिन कुछ समय के लिए ये 19 साल थी। एज लिमिट कम करने का फायदा क्या हुआ? ब्रिटिश हुकूमत ये आश्वस्त हो गई कि अब कोई भी भारत का व्यक्ति 19 साल की उम्र में तो इंग्लैंड जाकर एग्जाम देकर पास हो ही नहीं सकता है। तो प्रैक्टिकली आपने भारत के लोगों के लिए ये एग्जाम बंद कर दिया। ऑन पेपर चाहे आप कहोगे कि आ जाओ भारत के बच्चे भी आईसीएस दे दो लंदन में आकर, लेकिन भाई साहब 19 साल की उम्र में कैसे जाकर कोई आईसीएस दे देगा? उसके लिए पढ़ना भी तो पड़ेगा। अब क्या वो इलेवेंथ क्लास, अब तो क्या वो 11-12 साल की उम्र से पढ़ना शुरू कर दे? नहीं। तो ये थोड़ा सा एक डिस्क्रिमिनेटरी बिहेवियर था। अब नॉर्थब्रुक और Lytton के समय में भारत में बहुत सारे अकाल पड़े। 1873-74 में बिहार में एक बहुत जबरदस्त फेमाइन होती है। उस समय बंगाल का जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था रिचर्ड टेम्पल, उसने कुछ अच्छे काम किए लोगों की भलाई के लिए। बर्मा से चावल इंपोर्ट किया ताकि बिहार में भुखमरी ना हो। लेकिन इसके इतने एफर्ट्स के बावजूद 1 लाख टन अनाज पड़ा रह गया जो रिलीफ एफर्ट्स में लोगों को नहीं दिया गया। और इसका ब्रिटिश सर्कल्स में, लंदन की प्रेस में काफी क्रिटिसिज्म होता है कि अरे तुम नेटिव भारत के लोगों के लिए इतना कुछ क्यों कर रहे हो, और इतना करने के बाद भी 1 लाख टन अनाज खाली रह गया, वेस्ट हो गया, तो ये तो बहुत गलत है, इतना हैवी एक्सपेंडिचर हम क्यों कर रहे हैं भारत के लोगों पर। लेकिन टेम्पल समझदार था, उसको पता था कि अगर लोग खाएंगे नहीं तो जिंदा नहीं रहेंगे तो देश की इकोनॉमी कैसे चलेगी, ये सोच थी टेम्पल की। लेकिन बिहार का ये अकाल तो केवल एक ट्रेलर था। पूरी फिल्म दिखाई गई 1876 में, जब ऑलमोस्ट पूरे भारत में एक भयंकर अकाल पड़ता है। आज हमें पता है कि उसका रीजन ये था कि एल नीनो ऑसिलेशन या फिर इंडियन ओशन डाइपोल, ये सारे रीजन थे कि बारिश नहीं हुई थी। लेकिन क्या हुआ था कि दो लगातार सीजन बारिश नहीं हुई, 76 में भी नहीं हुई, 77 में भी नहीं हुई। तो जब दो मानसून फेल कर गए तो लोगों के खाने के लिए कुछ नहीं था लोगों के पास। ये उस समय के कुछ सीन्स हैं जो डिस्क्राइब किए गए थे और पेंटर्स ने उनको पेंट किया था। ये फेमाइन, ग्रेट फेमाइन किसी रीजन से कही जाती है। इसको फेमाइन तो भारत में हर 5-7 सालों में आती थी, अकाल तो हर 5-6 सालों में पड़ता था, लेकिन इसको ग्रेट फेमाइन इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें 80 लाख लोग मारे गए थे। आप इमेजिन करो उस समय आबादी भारत की होगी मुश्किल से 25 करोड़ और उसमें 80 लाख लोगों का मारा जाना, it is almost equal to 1 in every 30 people dying, 1 in 30 या 1 इन 27 कुछ होगा। तो हर 30 में से एक व्यक्ति का मर जाना। आज के रेशियो में अगर आप इसको कैलकुलेट करो तो एक बार देखना कितना होता है, 130 करोड़ में से अगर आप वन इन थर्टी का रेशियो ले लोगे तो कितना हो जाएगा ये अप्रोक्सीमेटली फोर फाइव फाइव टाइम्स, तो लगभग चार, साढ़े चार, पांच करोड़ लोगों का मरना। तो इमेजिन करो आज अगर ऐसा अकाल पड़े जिसमें देश में पांच करोड़ लोग मारे जाएं, इसीलिए इसको ग्रेट फेमाइन कहा जाता है। और इस अकाल से निपटने के लिए Lytton ने क्या किया, तो Viceroy Lytton ने भारत के इतिहास का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट उसी साल किया। तीन लाख बीस हजार टन गेहूं ब्रिटेन भेजा गया भारत से, जबकि भारत में लोगों की ये परिस्थिति थी, खाने को कुछ नहीं था, मवेशी सारे मर रहे थे, जमीन बंजर हो चुकी थी। ऐसी हालत में कुछ सेंसिबल ऑफिसर्स थे ब्रिटिश इंडिया के इस गवर्नमेंट में, जिन्होंने थोड़ा सा सोचा कि नहीं, ये आबादी अगर पूरी खत्म हो गई या फिर इस देश में अकाल के कारण इतना बड़ा इशू आ गया तो हमारे ऊपर भी इसका असर कहीं ना कहीं आएगा लॉन्ग टर्म में। तो जो टेम्पल, वो लेफ्टिनेंट गवर्नर था बंगाल वाला, अब वो बन गया फेमाइन कमिश्नर। तो एक नई पोस्ट बनाई गई फेमाइन कमिश्नर की, जिसका काम केवल यह है कि वो अकाल राहत के कार्यों को देखेगा। तो टेम्पल ने Lytton से कहा कि देखो दो तीन चीजों में हमें बदलाव करना होगा। एक तो ये कि जो अनाज हम एक्सपोर्ट करते हैं उसको थोड़ा कम कर दो, पहले भारत के लोगों को अनाज दिया जाए उसके बाद एक्सपोर्ट किया जाए, तो पॉलिसी ऑफ लेसी फेयर रखें। दूसरा, क्वालिफिकेशन फॉर रिलीफ। रिलीफ क्या होता था कि देखो रिलीफ वर्क चलते थे गांव में, जैसे आप देखते हो आज मनरेगा चलता है, तो मनरेगा तो वैसे अब परमानेंट पॉलिसी हो गई, लेकिन पहले क्या होता था, जैसे अगर अकाल आ गया तो सरकार कोई ना कोई काम निकालती थी पब्लिक वर्क्स का जिसमें लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल जाए। आज भी अगर आप भारत के गांव में जाओगे तो लोग यही कहते हैं, मनरेगा नहीं कहते कि वो रिलीफ पे काम करने गया है। आप पूछेगा अपने माता पिता से, स्पेशली सेवेंटीज और एट्टीज तक ये शब्द काफी इस्तेमाल होता था कि रिलीफ, सरकार रिलीफ का काम चला रही है। तो ये जो आज मनरेगा जिसको कहा जाता है, कुछ उसी तरह का ये काम उस समय चलता था, लेकिन अकाल के समय में। तो रिलीफ वर्क्स के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, कौन काम करेगा, कितने पैसे दिए जाएंगे, उसमें थोड़ा सा स्टैंडर्ड उसने बनाए। दूसरा, रिलीफ राशंस, यानी कि सरकार की तरफ से कुछ राशन दिया जाए अगर खाने को कुछ भी नहीं है, पूरी तरह से खेतों में फसल खत्म हो चुकी है, तो सरकार इंपोर्ट करके बर्मा या अन्य हिस्सों से, मान लो महाराष्ट्र में अकाल है तो देश के दूसरे हिस्सों से इंपोर्ट करके अनाज को वहां के लोगों को दिया जाए। तो इसमें रिलीफ वर्क में दो तरह के काम थे। एक इन्होंने रखा जो एक्चुअली में काम कर सकते थे, एबल बॉडीड मैन, यानी कि एक ऐसे आदमी जो काम कर सकते हैं उनको अलग पैसे दिए जाएं, और कुछ चैरिटेबल रिलीफ वर्क है, यानी कि उनको पता है कि बच्चे हैं बेचारों की ये हालत है, अब वो कैसे काम करेंगे, लेकिन ऐसी हालत में भी उनको कुछ पैसा दिया जाए या फिर कुछ अनाज दिया जाए काम के बदले। तो काम के बदले अनाज योजना या इस तरह की जो सारे ये आपने नाम सुने होंगे, ये सब इसी समय से पॉलिसी शुरू होती है। और ये फोटोग्राफ एक्चुअली में 1876-78 का है, ग्रेट फेमाइन के समय का। आप देख रहे हो लोगों की पसलियां नजर आ रही है, इतनी भुखमरी हो गई थी 1876 के इस अकाल में। इसके बाद बड़ा अकाल अगला भारत में आया था 1899 में, ठीक है। अब ये वाला जो अकाल था ना 76 वाला, ये मेनली डेक्कन एरिया जो है भारत का, सेंट्रल और साउथ इंडिया, यहाँ पे ज्यादा था। 1899 वाला जो है वो नॉर्थ और यहाँ पे गुजरात महाराष्ट्र वाले रीजन में ज्यादा था, और जो 76 वाला है उसका बड़ा असर यहाँ डेक्कन वाले एरिया में था। 8.2 मिलियन डेथ बताई जाती हैं, 80 लाख से भी ज्यादा मौतें। अच्छा मान लो कि ये एग्जैजरेशन है, अगर इसकी आधी मौत भी हुई हो तो भी सोचो ना, 40 लाख लोग मारे गए।
केवल एक अकाल के कारण, वो भी दो साल के या तीन साल के अंतराल में। और ये अकाल जब अपने चरम पर था उस समय 1877 में Lytton ने रखवाया था अपना वो दिल्ली दरबार। तो लोग गुस्सा नहीं होंगे क्या, लोग देखेंगे नहीं क्या कि हमारी हालत तो ऐसी हो रखी है और Lytton वहां दरबार करवा रहा है दिल्ली में। तो इस अकाल के बारे में जो मैंने बातें अभी आपको बताई वो मोस्टली सब यहाँ पर लिखी हुई हैं। लगभग छह करोड़ लोग इस अकाल से अफेक्ट हुए थे। ये वाला एरिया था जहां पर मैक्सिमम अफेक्ट था। अकाल और भुखमरी के अलावा भगवान ने दूसरा और परेशानी दे दी, वो थी बीमारियां, कॉलेरा, हैजा, बुखार, ये बहुत तेजी से फैलने लगे। तीसरा भगवान ने श्राप दे दिया, वो था Lytton के रूप में। Lytton की सरकार जो है वो कुछ नहीं करती थी। Lytton's government failed miserably to tackle the situation. और जितने भी रिलीफ मेजर्स इन्होंने दिए वो सब कम पड़ गए और इस अकाल में 80 लाख से भी ज्यादा लोगों की मृत्यु होती है। फाइनली ब्रिटिश सरकार में थोड़ी सी अक्ल आती है कि अब हमें एक प्रॉपर Famine Policy बनानी पड़ेगी। तो इन्होंने एक फेमाइन कमीशन स्थापित किया अंडर सर रिचर्ड स्ट्राची। अगर आप लोग कभी आगरा का किला घूमने जाओ तो वहां पर देखना स्ट्राची का नाम लिखा हुआ है, ढूंढना कहां पर लिखा है, ठीक है। तो स्ट्राची जो है इसको बनाया गया फेमाइन कमिश्नर, और इसने ये कहा कि हमें काम देना पड़ेगा, रिलीफ वर्क्स चलाने पड़ेंगे, कंस्ट्रक्शन वर्क चलाएंगे जिससे कि लोगों को थोड़ा पैसा मिले, अनाज मिले। और फेमाइन कोड बनाया इन्होंने 1883 में जाकर। Lytton के कार्यकाल का अगला इंपॉर्टेंट इवेंट है वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट। वर्नाक्युलर का मतलब होता है लोकल भाषा, ठीक है। जैसे अगर मैं कहूं कि महाराष्ट्र की वर्नाक्युलर लैंग्वेज क्या है, मराठी। गुजरात की वर्नाक्युलर लैंग्वेज क्या है, गुजराती। तो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट में कौन शामिल है जो अंग्रेजी में नहीं छाप रहे, लोकल भाषाओं में अखबार छाप रहे हैं। तो अभी तक तो क्या था कि मोस्टली जो पत्र पत्रिकाएं छपती थी वो इंग्लिश में होती थी, उनको मोस्टली यूरोपियंस ही छाप रहे थे। लेकिन अब धीरे धीरे प्रिंटिंग प्रेस थोड़ी सस्ती होने के बाद हिंदुस्तानी लोग भी कई अखबार छापने लग गए थे। नाइनटीन सेंचुरी में सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स भी चल रहे हैं पैरेलली, आगे पढ़ेंगे हम उनको। तो राजा राम मोहन रॉय जैसे कैरेक्टर्स हैं, वो लोग भी अपने अखबार पत्रिकाएं मैगजीन्स छाप रहे हैं। तो फाइनली ब्रिटिश सरकार को लगता है कि इन पे भी लगाम लगानी पड़ेगी। तो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट को एक उपाधि दी जाती है गैगिंग एक्ट। गैग करने का मतलब होता है किसी के मुंह पे पट्टी बांध देनी। आपने देखा ना, किडनैप करते हैं तो वो मुंह पे पट्टी बांध देते हैं, गैग कर देते हैं, उसके मुंह को बंद कर देते हैं। तो गैग करना मतलब किसी के मुंह को बंद कर देना। तो इस 1878 के कानून को, वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट को गैगिंग एक्ट भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर इसी प्रकार के प्रावधान थे कि प्रेस का मुंह बंद कर दिया गया, प्रेस का गला घोट दिया गया। इसमें मैजिस्ट्रेट को यह अधिकार था कि वो एडिटर, पब्लिशर या प्रिंटर से एक अंडरटेकिंग लेगा, यानी कि एफिडेविट लेगा, जिसमें वो पहले ही लिखवा लेगा कि तुम सरकार के खिलाफ कुछ नहीं लिखोगे। मतलब आप अखबार के एडिटर से पहले ही रिटर्न में लिखवा कर ले रहे हो कि तुम सरकार के खिलाफ कुछ नहीं लिखोगे, अगर लिखोगे तो तुम्हें होगी जेल, और तुम्हारे प्रेस को, प्रेस मतलब जो मशीन होती है, जो प्रिंटिंग प्रेस है, उसको सरकार अपने कब्जे में ले लेगी, उसको सीज कर लेगी। इस प्रकार से इसने indian प्रेस की फ्रीडम को पूरी तरह से बंद कर दिया, क्योंकि अब कौन एडिटर अपनी प्रिंटिंग प्रेस जो कि इतनी महंगी आती थी उस समय, उसको कौन जब्त होने देना चाहेगा और कौन जेल जाना चाहेगा। तो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट को गैगिंग एक्ट कहते हैं, याद रखिएगा, Lytton के समय में ये आया था। और एक छोटा सा है आर्म्स एक्ट। आर्म्स एक्ट का मकसद क्या था कि भारत के लोग बिना लाइसेंस के हथियार ना रख सकें। अब देखो, इसके पहले हथियार का कोई लाइसेंस नहीं होता था, दुनिया में जो चाहे हथियार रख सकता था। आज, आज के जमाने की तरह नहीं चलती थी चीजें। तो 1878 में भारत में पहली बार हथियार रखने के लिए लाइसेंस रखने का प्रावधान लाया गया कि अब आपको सरकार से अनुमति लेकर फिर आप बंदूकें रख सकते हो। टेस्ट सीरीज हम चलाते हैं डेली, हफ्ते में 6 दिन ही आती है और यहाँ पर जीएस के स्टैटिक पोर्शंस को हम टेस्ट कर रहे हैं। 30 क्वेश्चंस 30 मिनट्स, आप चाहो तो 10-15 मिनट में भी सवाल सॉल्व कर सकते हो। 12:30 बजे ये डेली लाइव हो जाती है और जो टॉप 10 रैंकर्स हैं उनके लिए स्पेशल प्राइजेस हैं। जो टॉप 10 रैंक्स आएंगी उनकी घोषणा हम कम्युनिटी पोस्ट में कर देते हैं और उनके लिए कुछ छोटे से प्राइजेस हैं। अगर बड़ा प्राइज जीतना है तो Unacademy कॉम्बैट में हिस्सा लो। रविवार को 11 बजे ये ऑर्गेनाइज होता है। यहाँ पर जो स्कॉलरशिप का पूल है वो काफी बड़ा है और टॉप 500 रैंकर्स के लिए सबके लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो अगर आपको लगता है कि आप Subscription परचेज नहीं कर सकते तो थोड़ा सा Unacademy कॉम्बैट में हिस्सा लेकर अच्छी सी स्कॉलरशिप जीत लो और बड़ा आपको डिस्काउंट मिल जाएगा या फिर फ्री में भी पूरा कोर्स आपको मिल सकता है। याद रखिए, कॉम्बैट हिंदी में भी उपलब्ध है और कॉम्बैट और Pathfinder Test Series दोनों ही कंप्लीटली फ्री हैं। All you need is to apply a unlock code. Unlock code है आपका MAHIPAL. इस कोड का इस्तेमाल करके आप इन दोनों इनिशिएटिव्स में हिस्सा ले सकते हैं। Thank you very much. Please subscribe to Pathfinder.